Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. तो जैसा कि हम अपने वीडियोस में अभी केव्स को पढ़ रहे हैं, तो एक चीज़ मैं बताना चाह रही हूँ, ये जो हमारा इंडियन हिस्ट्री, आर्ट हिस्ट्री का जो जितने भी टॉपिक्स हैं, तो इनको तो हम कंप्लीट करेंगे ही करेंगे, एक एक टॉपिक करके सारे कंप्लीट करते जाएँगे। लेकिन साथ साथ में हम अब कंटेम्प्रेरी आर्टिस्ट को भी पढ़ेंगे और उनके साथ साथ जो भी कंटेम्प्रेरी से रिलेटेड या मॉडर्न आर्ट से रिलेटेड जो भी चीज़ें होंगी हम उनको पढ़ेंगे। तो सबसे पहले क्योंकि हमें ajanta, एलोरा, पहाड़ी, मुग़ल, राजस्थानी, बंगाल शैली पढ़ने के लिए तो बहुत सारी हमारे पास बुक्स अवेलेबल्स हैं, बहुत सारे हमें यूट्यूब से, यूट्यूब के ज़रिए या बहुत सारे ऐसी जगह हैं जहाँ से हमें सारी इन्फॉर्मेशन मिल जाती है। लेकिन जो हमें मेनली जो दिक्कत होता है किसमें होता है, तो वो कंटेम्प्रेरी आर्टिस्ट पढ़ने में दिक्कत होता है, क्योंकि वो हमें एक जगह बहुत अच्छे से मिलता नहीं है। और क्वेश्चंस भी हर एग्ज़ाम में, हर competitive exams में जो आर्ट्स से रिलेटेड है उसमें कंटेम्प्रेरी पूछना ही पूछना है। तो इसलिए हम अब एक तो इंडियन आर्ट हिस्ट्री के साथ साथ में डेली एक एक हम कंटेम्प्रेरी आर्टिस्ट पढ़ेंगे और एक तो उस दिन पढ़ेंगे, जैसे मान लीजिए कि कोई बहुत ही इंपॉर्टेंट आर्टिस्ट है तो उनके बारे में बहुत ज़्यादा डिटेल में बहुत सारी चीज़ें हैं पढ़ने के लिए, तो हम उनको एक अलग पढ़ लेंगे। लेकिन जिस दिन हम थोड़े छोटे आर्टिस्ट पढ़ेंगे, जैसे जिनके बारे में कम इन्फॉर्मेशन है या ऐसा कुछ, तो हम एक दिन में दो आर्टिस्ट को पढ़ सकते हैं। तो ये चीज़ हम अपलोड करते जाएँगे, तो ये भी आप लोग देखिएगा। तो आज के टॉपिक में हम केव्स को कंटिन्यू करेंगे और बाघ आज स्टार्ट करेंगे। इससे पहले हम जोगीमारा और ajanta कंप्लीट कर चुके हैं, तो वो आप लोग देख लीजिएगा। और अब हम आज केव्स, केव्स में आज हम बाघ पढ़ेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले बाघ गुफा का प्राचीन नाम क्या है? तो बाघ गुफा का प्राचीन नाम क्या है? तो इसको कल्याण या कलायन के नाम से जाना जाता है, ठीक है, कल्याण या कलायन। नेक्स्ट इसका टाइम पीरियड देख लीजिए। तो इसका टाइम पीरियड क्या है भाई? तो टाइम पीरियड इसका 500 से 600 या 700, ये तीनों आप याद रखिएगा। वैसे तो आपका 500 से 700 है, लेकिन 600 भी कहीं-कहीं होता है, तो आप ये तीनों टाइम पीरियड इसका याद रखिएगा, ठीक है। और पाँचवीं सदी के आसपास, मतलब जो पाँचवीं शताब्दी था उसके आसपास में क्या हुआ है, तो गुफाओं का निर्माण हुआ है, ठीक है। पाँचवीं सदी के आसपास क्या हुआ है, गुफाओं का निर्माण हुआ है। और इधर आपका देख लीजिए 600 से 700, ठीक है, यानी कि 600 से 700 के एडी के पास में क्या हुआ है तो चित्रों का निर्माण हुआ है। पहले गुफाएँ बनी, उसमें फिर क्या हुआ, उसमें आपका चित्रों का निर्माण हुआ, ठीक है। तो ये आप लोग इसका टाइम पीरियड ध्यान रखिएगा। अब देख लीजिए कि जो बाघ की गुफाएँ हैं, बाघ की जो गुफाएँ हैं वो ajanta के गुफा संख्या एक और दो, जैसे कि हमको पता है ये क्या थी, ये सबसे नवीन गुफा थी, ठीक है, सबसे जो नई बनी हुई गुफा थी वो एक और दो थी, तो उसके समकालीन है, यानी कि इस गुफा के और जो बाघ की गुफाएँ हैं ये दोनों का टाइम क्या है, समकालीन है, दोनों समकालीन है, मतलब एक ही टाइम के आसपास में ये दोनों का निर्माण हो रहा था। स्थिति देख लीजिए तो मध्य प्रदेश राज्य हो जाएगा। अगर राज्य पूछे कि बाकी गुफाएँ कहाँ स्थित है तो कहाँ पे है, तो वो मध्य प्रदेश के राज्य में है, मध्य प्रदेश राज्य में है। और डिस्ट्रिक्ट पूछे तो आपका धार हो जाएगा, ठीक है, डिस्ट्रिक्ट कौन सा है तो धार हो जाएगा। और देखिए इसका ये ये देख लीजिए दूरी, ये कहीं कहीं पूछा जाता है, जैसे ajanta से पूछा है कि ajanta से बाघ की गुफा की दूरी कितनी है तो 400 किलोमीटर है। ajanta से बाघ की कितनी आ, कितने किलोमीटर दूरी है तो है 400 किलोमीटर। इंदौर से कितना है तो 150 किलोमीटर। और बाघ जो गांव है, मतलब जो ये गुफाएँ हैं, बाघ की जो गुफाएँ हैं, ठीक है, तो ये आपका क्या है, एक गांव के किनारे है, गांव का नाम क्या है, बाघ, ठीक है, इसलिए इसका नाम पड़ा होगा, तो उससे 8 किलोमीटर दूर है। नदी कौन सी है तो बाघनी, ठीक है, ये ध्यान रखिएगा। और पहाड़ी कौन सी है तो विंध्याचल की है, और यहीं पे पास में कहीं बागेश्वरी टेम्पल भी है। खोज देख लीजिए तो 1818 में बाघ की गुफाओं का खोज किसने किया था तो लेफ्टिनेंट डेंजरफील्ड ने किया था। लेफ्टिनेंट डेंजरफील्ड ने किया था। कब किया था तो 1818 में किया था। उसके बाद मुंबई के प्रकाशित साहित्य विनिमय संघ के द्वितीय अंक में प्रकाशित किया गया, ठीक है। उसके बाद क्या हुआ भाई, उसके बाद हुआ कि जो चार्ल्स विलियम एरिक्सन थे, इन्होंने इन गुफाओं के विषय पर क्या किया था तो लेख लिखा था और उस पर टिप्पणी की थी। विस्तृत परिचय, बाघ की गुफाओं का विस्तृत परिचय किसने दिया था तो डॉक्टर इम्फे ने दिया था। डॉक्टर इम्पे या इम्फे जो भी होगा देख लीजिएगा आप लोग। उसके बाद से कर्नल सी सी ल्यूइट ने क्या किया था तो बाघ के गुफाओं का आंखों देखा विवरण प्रस्तुत किया। बाघ के गुफाओं का क्या किया था तो आंखों देखा विवरण प्रस्तुत किया था। कब किया था तो वो 1907 से 8 के बीच में किया था। 1907 से 8 के बीच में क्या किया था तो आंखों देखा विवरण प्रस्तुत किया था, ठीक है।
उसके बाद से Royal Asiatic Society, Royal Asiatic Society Mumbai में क्या प्रकाशित किया था उसको, ठीक है। अब देखिए प्रतिलिपियां, तो प्रतिलिपियों के मामले में असित कुमार हलदार का कोई टक्कर नहीं। ये हर जगह आपको जोगी मारा हो, ajanta हो और चाहे बाघ हो, ये तीनों में आपको दिखाई पड़ेंगे। इसके अलावा कौन है भाई? तो इसके अलावा कौन है? मुकुल चंद डे। अगर पूछा जाए कि बाघ की प्रतिलिपियां सबसे पहले किसने बनाई, सबसे पहले किसने बनाई, ठीक है, तो वो मुकुल चंद डे हो जाएंगे। उसके बाद कौन? तो एक साल उसके बाद कौन बनाएगा? तो असित कुमार हलदार बनाएंगे, ठीक है। नेक्स्ट देख लीजिए, फिर वही प्रतिलिपियां हैं। तो देखिए 1920 में किसने बनाया? तो मुकुल चंद डे ने बनाया। 1921 में असित कुमार हलदार, नंदलाल बोस, समनेंद्र नाथ गुप्त, ये तीनों जन ने मिलके, ये तीनों जन कहाँ कहाँ के? तो ये बंगाल के सब आर्टिस्ट थे, ठीक है। तो असित कुमार हलदार ने और किसकी किसकी बनाई है? तो जोगी मारा की बनाई है, और किसकी बनाई है? तो उन्होंने ajanta की भी बनाई है। इनके साथ में बाघ की कौन कौन बनाएगा? तो समनेंद्र नाथ गुप्त और नंदलाल बोस, ये तीनों जन ने ajanta का भी बनाया है, ठीक है। तो सबसे पहले मुकुल चंद डे ने 1920 में, फिर 1921 में नंदलाल बोस, असित कुमार हलदार और समनेंद्र नाथ गुप्त हो जाएंगे। समय देख लीजिए, फर्ग्यूसन और बर्गेस के अकॉर्डिंग बाघ की गुफाओं का समय क्या है? तो वो 200 एडी हो जाएगा, ठीक है। महाराजा सुबंधु के अकॉर्डिंग और एस एन मजुमदार के अकॉर्डिंग क्या हो जाएगा? तो 416 से लेके चार सौ छाछठ ईसा हो जाएगा, ठीक है। विसेंट स्मिथ के अनुसार कितना हो जाएगा? तो 626 से 628, ठीक है, एडी। बाघ की गुफाओं, बाघ की गुफाएं ajanta की गुफा जो एक और दो है, ठीक है, उसके समकालीन है। ये जो आप लोग एक चीज़ देख लीजिएगा, ये जो विसेंट स्मिथ हैं, तो ये थोड़ा सा टाइम मुझे थोड़ा गड़बड़ लग रहा है, तो इसको मैं आपको क्लियर कर दूंगी, ठीक है। जैसा होगा मैं देख के और आपको फिर दोबारा इन्फॉर्म कर दूंगी। नेक्स्ट देखिए अब गुफाओं का विवरण। तो गुफाओं का विवरण में ये कोड थोड़ा ध्यान दे, दे लीजिएगा आप लोग, तो इससे आपका ये पूरा याद हो जाएगा। तो कोड क्या है? तो गृह छोड़कर, ठीक है, एक सेकेंड, हाँ, तो गृह छोड़कर पंच पांडव हाथी पर सवार होकर रंगमहल होते हुए पाठशाला शिक्षकों से मिलने गए। तो अब ये कैसे याद कर लेंगे? तो टोटल गुफाएँ कितनी हैं पहले? तो टोटल गुफाएँ कितनी हैं? तो नौ गुफाएँ हैं, ठीक है? जो कि बौद्ध जो धर्म था उसके महायान शाखा से संबंधित है। बौद्ध धर्म के महायान शाखा से संबंधित है और सभी गुफाएँ क्या हैं? तो सभी गुफाएँ विहार हैं। मतलब जहाँ पे विहार क्या था? तो जहाँ पे बौद्ध भिक्षु वगैरह के रहने का स्थल था, चैत्य जहाँ वो लोग पूजा करते थे। तो ये जो नौ गुफा है वो क्या था? ये लोगों ने रहने के लिए बना रखा था। तो ये विहार थे और किससे संबंधित थे? तो ये महायान से संबंधित थे। और महायान क्या है? तो ये बौद्ध धर्म का एक संप्रदाय है, ठीक है? तो गुफा संख्या एक। तो बेसिकली आपका जो बाघ की गुफाओं से क्वेश्चन आता है तो ऐसे दे देगा कि गुफा संख्या तीन को किस नाम से जाना जाता है, गुफा संख्या चार को किस नाम से जाना जाता है। और चित्र तो बहुत कम, लेकिन फिर भी चित्र थोड़ा सा आपको पता है कि बाघ में कहाँ हमें चित्र मिलते हैं तो गुफा संख्या चार में। तो देखिए गुफा संख्या एक, इसको किस नाम से जाना जाता है? तो गृह गुफा। इसको गृह गुफा के नाम से जाना जाता है। इसका साइज़ देख लीजिए तो 22 गुणे अट्ठारह फीट 22 गुणे अट्ठारह फीट या कहीं कहीं आपको 23 गुणे चौदह फीट भी मिल जाएगा। नेक्स्ट है गुफा नंबर दो। इसको क्या बोलते हैं? तो इसको पंच पांडव के नाम से जाना जाता है या फिर इसको गोसाई गुफा भी बोलते हैं। पंच पांडव या गोसाई गुफा, वैसे पंच पांडव से पूछता है। आपका पिछली बार टीजीटी में क्वेश्चन भी आया था ना। गुफा संख्या तीन तो गुफा संख्या तीन को हाथी खाना के नाम से जाना जाता है, ठीक है, हाथी खाना के नाम से जाना जाता है। गुफा संख्या चार, जिसको हॉल ऑफ कलर भी बोलते हैं या इसको रंग महल भी बोला जाता है। इसको क्या बोलते हैं? तो रंग महल बोला जाता है। इसका साइज क्या है? तो पैंतालीस गुणे सोलह फीट, पैंतालीस गुणे सोलह फीट, ठीक है। इसको क्या बोला जाता है? तो इसको हॉल ऑफ कलर बोला जाता है या रंग महल बोला जाता है। इसके चित्र देख लीजिए, तो इसमें कितने चित्र हैं? तो वियोग है, मंत्रणा है, देव पुरुषों का आकाश में विचरण है, गायिकाएँ, नृतंगना या नृत्यंगनाएं और शोभा यात्रा, ठीक है, जो हाथियों का दल है और घुड़सवार का दल है, शोभा यात्रा। इसके बाद है आपका गुफा नंबर पाँच, तो इसको किस नाम से जाना जाता है? तो पाठशाला। इसको किस नाम से जाना जाता है? तो पाठशाला या व्याख्यान मंडल बोलते हैं। पाठशाला या व्याख्यान मंडल बोलते हैं। यहाँ से चित्र क्या मिला है? तो मुर्गी व चूजों का अंकन हुआ है। किसने इसकी खोज की है भाई? तो इसको काल खंडलवाला ने इसकी खोज की है।
नेक्स्ट है आपका गुफा संख्या छः। तो इसको किस नाम से जाना जाता है? तो शिक्षकों का निवास स्थान, मतलब कि शिक्षकों, शिक्षक लोग थे, उनका रहने का जो जगह था वो क्या था? तो वो गुफा संख्या छः था। तो ये हमारा हो गया। इसके अतिरिक्त देख लीजिए कि जो गुफा संख्या सात आठ नौ है तो इसकी कोई खुदाई उदाई नहीं हुई है, ये अभी बंद है, ठीक है। इसके अलावा देखिए एक पॉइंट और इम्पॉर्टेंट कि इसकी अनुकृतियाँ, अगर पूछा जाए कि बाघ का अनुकृतियाँ कहाँ पे रखा गया है, कहाँ पे उसको रखा गया है, तो कहाँ रखा गया है, तो वो गुजरी महल ग्वालियर में रखा गया है। नेक्स्ट है आपका इसका चित्रण विधि क्या है या रंग विधान क्या है, मतलब कलर स्कीम और कैसे इसमें चित्र बनाए गए हैं, ठीक है। तो इसके जो चित्र हैं तो उसका टेक्निक क्या है, तो टेक्निक जो आपका है वो ग्लू रंग है, ठीक है। टेक्निक क्या है, तो ग्लू रंग है। कौन सी टेक्निक है भैया, तो वो ग्लू रंग है। एक सेकेंड रुकिएगा। तो टेक्निक कौन सी है, ग्लू रंग है। अगर मेथड पूछा जाए तो कौन सा मेथड है, टेम्परा है, ठीक है। तो मेथड कौन सा है, तो टेम्परा है। नेक्स्ट देखिए कलर, कलर कौन कौन से यूज हुए हैं, तो कलर में आपके काला, सफ़ेद, हिरौंजी और इसके विरोधी कलर यूज हुए हैं। लेकिन मेनली आपको क्या याद रखना है, तो काला, सफ़ेद और हिरौंजी। और गोलाई और उभार के लिए, ठीक है, किन रंगों का प्रयोग किया गया, तो गहरे रंग को। जाहिर सी बात है भैया, को, कोई चीज़ हम बनाते हैं तो उसको शेडिंग के लिए उसमें किस चीज़ का प्रयोग करते हैं, या उसमें डेप्थ लाने के लिए किस चीज़ का प्रयोग करते हैं, तो वो डार्क कलर्स का यूज़ करते हैं, ठीक है। इसमें जो बाघ की गुफाओं में जो चित्र बने हैं उनका सीमांकन नहीं किया गया है, मतलब कोई अगर फिगर बनाया गया है, ठीक है, कोई अगर फिगर बनाया गया है तो उसको एकदम ऐसे आउटलाइन नहीं किया गया, ऐसे ही छोड़ दिया, ऐसे बनाया ना, कलर उलर भरा, कुछ किया और उसके बाद से क्या किया, तो उसको ऐसे ही छोड़ दिया, ठीक है। तो इसमें सीमांकन आपका नहीं किया गया है। एक चीज़ और देखिए, आप सोचते होंगे ये क्या सब है, ठीक है। तो जब मैं अपने नोट्स बना रही थी, ठीक है, जब मैं अपने नोट्स बना रही थी तो उस टाइम जब भी कुछ चीज़ें पढ़ते पढ़ते कुछ पता हमको चलती थी तो मैं साइड में ऐसे लिख लेती थी। इसका फ़ायदा क्या है कि भैया जब इसको रिवीजन करेंगे ना तो साथ में ये सब भी दिखता रहेगा, ये सब भी, तो इस सबसे क्या हो जाएगा, इस सबसे मेरा एक बार रिवीजन हो जाएगा। अगर अलग से रख लिख के रख दो कहाँ लिखा है कहाँ नहीं लिखा है तो।